बे आम आदमी के घर कोई अमीर रिष्टेदार जब आने वाला होता ना तो सारे कमरों में नई चादरें विछा दी जाती है कमोड में तेजाब की बोतलें डाल डाल कर उसे साफ कर दिया जाता है जिस भी दीवार से पपड़ी उखड रही होती है उसके आगे कुरसी रखकर उसे चिपा दिया जाता है और हर टूटी फूटी और मन्हूस दिखने वाली चीज या तो परदे या फिर आलमारी के पीछे ठीक आने लगा दी जाती है दुनिया के सबसे अमीर देश अमरीका के राश्पती डॉनल ट्रम अब कुछी दिनों में हिंदुस्तान आने वाल है और उससे पहले इंडिया में भी यही सब हो रहा है दोस्तों जै हिंद मैं हूरानो कर आप देख रहे हैं पंग कंतर ट्रम चचा अगले हक्ते हिंदुस्तान आ रहे हैं और हम इंदुस्तानी इतने खुश है मानो हमारा सगा चचा मरीका से आ रहा है ट्रम के इंडिया आने से पहले हर रोज इतनी मज़ेदार खबरें सामने आ रहे हैं कि समझ नहीं आ रहा है कि उन पर हंसू या रूँ उन खबरों पर हंस हंस कर अपना पेट फाड़ लू या दिवार में माथा पटक कर अपना सिर फोड़ लू जैसे दो दिन पहले एक खबर आई कि ट्रम के दौरे से पहले एमदाबाद के पान की दुकाने सील कर दी गई है क्योंकि प्रशासन को ये डर था कि ऐसा ना हो इदर हम पोच्छा लगा कर शहर चमका रहे हैं और उदर कोई कलाकार उस पर पान की पीक मार कर modern आर्ट ना बना जाए क्योंकि हो सकता है मोदी जी एक बार ट्रम को quantum physics भी समझा जें लेकिन ट्रम्प ने अगर किसी खंबे पर या दीवार पर पान की पिचकारी देखकर ये पूछ लिया कि ये क्या है मोदी तो उसे समझाने में खुद मोदी जी के कान से खून की पिचकारी निकल जानी है और मैं कहता हूँ कि शुक्र है ट्रम्प साहब एमदाबाद जा रहे हैं जहां दस बीस पान की दुकाने बन करके काम चल जाएगा खुदा नखास्ता अगर ट्रम्प कानपूर आ रहे होते हैं तो छे महीने पहले ही लोगों के मूझ को वेल्डिंग करके बंद करवाना पड़ते हैं कानपूर तो वो जगह है जहां कुत्ते भी दिवार पर मूथते नहीं हैं बलकि पान की पीक मारते हैं दुनिया को तो अब जाके कीकी चैलेंज मिला है लेकिन कनपूरिय भाई लोग तो पता नहीं कब से चलती गाड़ी का दर्वाजा खोल कर पीक ठेकने के पीकी चैलेंज को लेते आ रहे हैं इस सब के बीच कुछ लोगो को इस बात की बड़े मज़े आ रहे हैं कि ट्रम्प इंडिया तो आ रहे हैं बगर पाकिस्तान नहीं जा रहे हैं मगर थोड़ा तरस तो मुझे इमरान खान पर भी आता है वो बैचारे ट्रम्प को फोन करकर थक गई कि चचा इंडिया जा रहे हो इस गरीब के घर भी दो खड़ी के लिए आ जाओ मोदी के साथ लंच कर रहे हो हमारे साथ शाम की चाय की चुस्की ही ले लो मोदी से मिलकर बातचीत कर रहे हो हमसे कमसे कम स्काइप पर ही बात कर लो आरे वो भी नहीं करना तो कमसे कम एक मिस्कॉली मार दो ट्रम्प चचा मगर ट्रम्प को भी अच्छे से पता था कि पाकिस्तान वो रिष्टेदार है जो चाय के बहाने बुलाएगा दो ग्लूकोस के बिस्कॉट किलाएगा और फिर बातों बातों में ये बता-देगा कि साहप बड़े-परेशान हैं हमों चार महीने से बिजली का बिल नहीं भरा है तीन महीने से मकान का किराएग नहीं दिया है दो महीने से गांजा नहीं फुका है ताकि अमीर रिष्टेदार खुद ही शर्मिन्दा होकर जाते जाते उसके हाथ में 500 रुपए रख दे और कहे कि भाईया बच्चों के लिए कुछ ले लेना खेर पाकिस्तान की पाकिस्तान जाने मगर मुझे लगता है कि गेस्ट हो तो डॉनल्ल ट्रम्प जैसे जैसे ट्रम्प अभी आये नहीं है लेकिन उनकी गाड़ी पहले इंडिया आ चुकी मतलब बंदा इतनी दूर से आ रहा है और अपनी गाड़ी भी मंग वाली इतना ही नहीं कि गाड़ी में डालने के लिए तेल भी अमरीका से ले आ रहा है और दूसरी तरफ हमारे रिष्टेदार है जो नहाने के लिए अपने तॉलिये तक साथ नहीं लाते है बातरूम की चपले भी नहीं लाते है माएं ये कहती हैं कि जा जा बेटा कोई दिक्कत नहीं चपल क्यों लेकर जा रहा है वहां जाके मामा के लड़के की पहन लेना और फिर तीन दिन तक मामा का लड़का बेचारा लेदर के शूस पहन के बातरूम जा रहा होता है अब ट्रम्प आ रहे हैं तो हमें ये उम्मीद है कि आएंगे तो कुछ दे कर भी जाएंगे और हमारे रिष्टेदार है जो वापसी की टिकेट भी हमारे डालेगा शगन के पैसे से लेते हैं वह बेचारा तो खाना बनाने के लिए अपना शेफ भी अमेरिका से ले आ रहा है और एक हमारे रिष्टिदार है, जो जब वापस जाते हैं तो वापसी के तीन घंटे का भी सफर होता ना उनका, तो उसके लिए भी हमारे घर से 50 पूडियां और 1.5 किलो आलू की सबजी पैक करवा के ले जाते हैं, इतना खाना? अब इतना खाना वो ले जाते हैं कि ऐसा क्योंकि कली में पढ़ रहा था कि ताज महल देखते वक्त ट्रम्प को यमुना सूखी न लगे, इसके लिए तीन जगे से यमुना में पानी डाला जा रहा है, क्या होगा? इसे कहते हैं विए पी ट्रीटमेंट, वरना तो आजकल लोग सगे बाप को रसोई से पानी लाकर ट्रम्प को ताज महल देखते वक्त सूखी अमुना भदी न लगे, इसलिए वहाँ पानी लाया जा रहा है, और डेड़ महिने में आदा हिंदुस्तानी बात के लिए चिला रहा होगा, क्योंके यहां पीने का पानी नहीं आ रहा है, और इसके लिए पानी लाया जा रहा है नहीं, मैं आज सीरस होने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ, बस ऐसे ही लगा कि वी आईपी को वी आईपी ट्रीटमेंट तो दो भाई, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, मगर आम आदमी को भी कम से कम, ऐसा ट्रीटमेंट तो दो, कि उसे लगे कि वो आदमी है, उसे ऐसा ना वार से आ रहा है उसके लिए तो शहर साफ सुतरा होना चाहिए लेकिन जो बंदा वहीं रहता है यह साफ सफाई वो डिजर्व नहीं करता है हमने अगर उसे जाधा सफाई दे दी तो कहीं उसे अलरजी ना हो जाए यानि आगरा में रहने वाले बंदे को अपने शहर की नालि अब मैं पूछता हूँ कि अगर ट्रम्प जैसों के आने से ही साफ सफाई होनी है सडकें बननी है तो ट्रम्प को पांच-छे महीन पूरा इंडिया घुमा दो कम से कम जहां-जहां वो जाएंगे वहीं का इंफ्रस्ट्रेक्टर ठीक हो जाएगा मैं तो मोधी जी से तुन् कर आप कच्रा लिका जाएं तो सामने हाथ में लंबी जाडू लिये सामने डॉनल्ड ट्रम्प आपको दिखाई दें और हाँ उस जाडू में एक बांस भी तो लगी होगी वैसे भी अमेरिकी राश्पती के हाथ में बांस तो रहता ही है उन्हें हर वक्त करना जो होता है इ हैनी अमेरिका होकर आया हूँ शिकागो गया था मैं वहाँ पर NBA All Star 2020 को अटेंड करने है बहुत मज़ा आया कुछ-कुछ पिक्चेस मैंने सोशल मीडिया पर पोस्ट की है ट्विटर, फेस्बूक, इंस्टा अगर आप उस पर मुझे फॉलो करते हैं तो उस पर आपने करिएगा और अगर फेस्बूक पर देख रहे हैं तो पेज को भी ज़रूर फॉलो करिएगा थैंक्यू वेरे मच अपना ख्याल रखें नमस्कार जैहिंद